चाणक्य ने क्या खूब कहा है कि कोई काम शुरू करने से पहले स्वयं से तीन प्रश्न कीजिए। अपने आप से तीन प्रश्न कीजिए कि यह क्यों कर रहा हूँ, ठीक है, ये क्यों कर रहा हूँ, इसका परिणाम क्या हो सकता है और मैं सफल होगा कि नहीं। तब गहराई से सोचने पर इन प्रश्नों का अगर आपको संतोषजनक आंसर मिल जाता है, यानी आपको संतोषपूर्वक आंसर मिल जाता है, तब आगे बढ़िए। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम क्लास अलेवेंथ वाले सभी छात्र और छात्राओं के लिए एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट वीडियो लेकर आए हैं जो आपके आगे की रणनीति को तय करेगा। आज का ये वीडियो क्लास 11 के सभी स्टूडेंट्स जो साइंस वाले भी हैं और आर्ट्स वाले भी हैं, दोनों के लिए इम्पॉर्टेंट होगा। तो अभी फ़िलहाल में आप लोगों का जो है अर्धवार्षिक परीक्षा यानी कि एस ए वन एग्ज़ाम जो है आप लोगों ने कंप्लीट कर लिया है, जिसमें आप लोगों का सभी सब्जेक्ट से 40 एम सी क्यू सवाल पूछा गया था, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब आते हैं पॉइंट नंबर वन, मुद्दे नंबर वन पे आएंगे आप लोगों का कि बताएंगे आप लोगों के कि Final Exam जो आप लोगों का होगा आप चार पाँच महीने के अंदर में आपका हो जाएगा। फरवरी में मोस्टली जो है आपका टेंथ एंड ट्वेल्थ का एग्ज़ाम होता है और इसके बाद ही आप लोगों का जो है अलेवेंथ का एग्ज़ाम होगा। और याद रखिएगा, इस एग्ज़ाम में अगर आप फेल हो गए तो आप फेल हो जाओगे, अलेवेंथ में रह जाओगे, आपको ट्वेल्व में प्रमोट नहीं किया जाएगा। इस बात का आप लोग को ध्यान रखना है। साथ ही साथ वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी वाले आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे चला जाए। अब आते हैं हम लोग डायरेक्ट मुद्दे पे। तो यहाँ पर देखिए, जो आपका जो पहला आ, सवाल था आप लोगों का कि भैया ये बताइए कि हमारा जो एग्ज़ाम है आपका क्लास अलेवेंथ वालों का, चाहे साइंस हो या आर्ट्स हो, तो वो जो एग्ज़ाम होगा भैया ऑब्जेक्टिव होगा या फिर सब्जेक्टिव होगा या फिर दोनों मिला के होगा। तो भाई यहाँ पे कंफर्म है जो आप लोगों का एग्ज़ाम होगा वो ऑब्जेक्टिव बेस ही होगा, ठीक है। बात समझ में आई, पहला डाउट क्लियर हो गया सभी का। दूसरे डाउट पे आते हैं। दूसरा डाउट ये था आप लोगों का कि ये बता दीजिए कि हमारा एग्ज़ाम जो है फिर से चालीस नंबर का होगा या फिर पचास नंबर का होगा, ठीक है, बात समझ में आई। तो देखिए, अभी जो आप लोगों का अर्धवार्षिक परीक्षा हुआ है, एस ए वन जो हुआ है, वो भी पचास नंबर का ही हुआ है। चालीस आपको ऑब्जेक्टिव हुआ है, दस आपका इंटरनल असेसमेंट होता है, ठीक है। तो टोटल जो मार्क्स हुआ है आपका फिफ्टी मार्क्स का हुआ है, इंटू फाइव ढाई सौ नंबर का आपका एग्ज़ाम हुआ है। लेकिन आपने जो पेपर में एग्ज़ाम दिया है वो चालीस एम सी क्यू दिया है, ठीक है, वो तो रिटर्न एग्ज़ाम है ना, दस नंबर तो इंटरनल असेसमेंट है, वो स्कूल की तरफ से मिलता है, तो उसका तो वहाँ पे काउंट नहीं हुआ है ना। तो ढाई सौ नंबर का ही एग्ज़ाम आप लोगों का वहाँ पे संपन्न किया गया है।
Final exam जो होगा आपका, जो मुख्य परीक्षाएं होंगी, उसमें भी आपका जो है वो 50 नंबर प्रत्येक सब्जेक्ट का एग्ज़ाम होगा। हर सब्जेक्ट का 50 नंबर का ही एग्ज़ाम होगा। वहाँ पे 40 एमसीक्यू आपको एग्ज़ाम में देखने को मिलेगा, जो इसी बेसिस पे होगा। आप लोगों का जो ऐसे वन एग्ज़ाम हुआ, इसमें साफ कह दिया गया था कि जो मुख्य परीक्षा पे आधारित होगी, यानी कि मुख्य परीक्षा जैसी ली जाएगी उसी पैटर्न पे आप लोगों का ऐसे वन एग्ज़ाम होगा, ताकि आप लोग को समझ में आ जाए कि किस तरह से क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में पूछने वाला है। तो ये तो हो गई बात कि आपका जो परीक्षा होने वाली है वो होगा आपका ऑब्जेक्टिव, ठीक है। नेक्स्ट जो सवाल है, क्या भैया कोई सिलेबस में चेंजिंग हुआ है, कोई बदलाव आया है? तो देखिए कुछ भी नहीं है, आप लोगों को वीकली टेस्ट के अकॉर्डिंग ही आपको तैयारी करनी है। बहुत सारे बच्चों का सवाल आता है क्या वीकली टेस्ट में जो सवाल पूछा गया वो हमारा काम आएगा कि नहीं, तो वो आप अपने अर्धवार्षिक परीक्षा से अनुमान लगा लीजिए। मेरे अकॉर्डिंग वन परसेंट काम आता है। हम तो कहते हैं कि वीकली टेस्ट के फेरा में ही मत पढ़ो, डायरेक्ट आप Final Exam की तैयारी करो, ठीक है। तो ये था आपका आज का अपडेट। इसके अलावा और भी अगर कोई सवाल है आपके मन में तो आप हमसे पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स में। तो प्लीज़ आप लोग अलेवेंथ में कौन-कौन सा सब्जेक्ट लिए हैं ये ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ताकि आप लोगों को तैयारी करवाने में मुझे आसानी हो पाए। साथ ही साथ आप अपने WhatsApp group को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट अगले वीडियो में। Thank you.